हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं RASOI VIBHAKI. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गेहूँ के आटे की बहुत ही मज़ेदार नाश्ता की रेसिपी। इस नाश्ते को आप सिर्फ पानी में फ्राई करके बना सकते हैं और इसे आप घर के बेसिक सामानों से बनाकर तैयार कर सकते हैं। बनाने में कोई झंझट नहीं है। इसे आप एक दिन बनाकर खा लेंगे तो बार-बार बनाने पर मजबूर हो जाएँगे। तो आइए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले पैन में डालेंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल, सरसों तेल भी ले सकते हैं। साथ ही दो हरी मिर्च ऐड करेंगे और एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। अब इनको इसमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो चलिए अब इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज बारीक महीन कटा हुआ प्याज और एक मीडियम साइज बारीक महीन कटा हुआ गाजर और थोड़े से बारीक महीन कटा हुआ शिमला मिर्च ऐड करेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे थोड़े से पत्ता गोभी। सब्जियां इसमें आप अपने पसंद के और ऐड कर सकते हैं और जो सब्जियां आपको नहीं पसंद आप उसे हटा सकते हैं। अब सब्जियों को इसमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है और इन्हें लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर सब्जियों को इसमें थोड़ा सा क्रंची होने तक अच्छे से भून लेना है। तो चलिए यहाँ पे सब्जियाँ अच्छे से भून गई हैं। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे 200 ग्राम पनीर। तो पनीर को हमने हाथों से तोड़कर थोड़ा सा महीन कर लिया है। इस तरीके से आप चाहे तो इन्हें ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। अब पनीर को इसमें लगातार चलाते हुए दो मिनट के लिए इसमें अच्छे से भून लेना है। तो चलिए पनीर इसमें अच्छे से भून गया है। तो अब इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच गरम मसाला और एक छोटी चम्मच सब्जी किंग मसाला और साथ ही इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ ही स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। अब सारी चीज़ों को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और मसालों को सब्जियों के साथ दो मिनट के लिए इसमें अच्छे से भून लेना है। तो चलिए यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से भून गए हैं और यहाँ पे एकदम परफेक्ट स्टफिंग तैयार हो गया है। तो इसी के साथ गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ पे स्टफिंग को हमने इस बॉल में निकाल लिया है और ये बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। तो इन्हें हम साइड में रखेंगे और चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। अब यहाँ पे हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है और आटे को हमने अच्छे से चाल कर लिया है। तो इन्हें हम इस बॉल में डाल देंगे। तो इसमें हम दो कप आटे का इस्तेमाल करेंगे। दो कप आटे में आप दो से तीन लोगों के लिए ये नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप अपनी फैमिली के हिसाब से और आटा ले सकते हैं। तो अब आटे में हम ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालिएगा तो इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। और साथ ही इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अब सारी चीज़ों को इसमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अब आटे में हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो आटे में एक साथ पानी नहीं ऐड करें, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक सॉफ्ट आटा गूंथकर तैयार कर लेना है। और आटे को रोटी के आटे से थोड़ा सा सख्त आटा गूंथना है। तो बिल्कुल इस तरीके से इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एकदम परफेक्ट आटा गूंथकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, ये आटा ना ज़्यादा लूज है और ना ज़्यादा टाइट है। तो बिल्कुल इस तरीके से इस आटे को तैयार कर लेना है। तो आटे को हम एक बड़ा सा लोई तैयार करेंगे इस तरीके से। अब इन्हें दोनों हाथों से प्रेस करते हुए हल्का सा चपटा कर लेना है इस तरीके से, ताकि इनको बेलने में आसानी हो। तो चलिए इसमें हम थोड़ा सा और आटा लगाएंगे ताकि बेलते समय ये बेलन में चिपके नहीं।
और इन्हें एक बड़ा सा रोटी बेलकर तैयार कर लेना है। और इन्हें रोटी से थोड़ा सा मोटा बेलना है, ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, नहीं तो ये पानी में जाने के बाद फट जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखें। तो इन्हें इस तरीके से एक बड़ा सा रोटी बेलकर तैयार कर लेना है। दोस्तों, आज की रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। इस वीडियो को Facebook पेज से देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये लीजिए, यहाँ पे हमने एक बड़ा सा रोटी बेलकर तैयार कर लिया है। तो अब इस बड़े रोटी से हम छोटे छोटे पुड़िया तैयार करेंगे। तो इन्हें कट करने के लिए हमने यहाँ पे कटोरा लिया है। आप चाहे तो कोई भी ढक्कन या ग्लास से भी इनकी कटिंग कर सकते हैं। इस तरीके से पुड़िया कट करके तैयार कर लेंगे तो नाश्ता बनाने में आसानी होगी और आपका नाश्ता कम समय में बनके तैयार हो जाएगा। तो इसका जो एक्स्ट्रा आटा है इसे हम निकाल लेंगे इस तरीके से और सारे पूड़ी को एक प्लेट में उठाकर रख लेना है। तो प्लेट में सबसे पहले आटा डाल लें। आटा डालने से पुड़िया प्लेट में चिपकेगा नहीं। और ये जो एक्स्ट्रा आटा बच गया है इसे भी हम सेम तरीके से पुड़िया बेलकर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पे एक पूड़ी लेंगे और पूड़ी के ऊपर हम थोड़ा सा पानी लगा देंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, बस थोड़ा सा ही लगाना है ताकि ये आपस में चिपक जाए। अगर आप इसके ऊपर पानी नहीं लगाएँगे तो ये पानी में जाने के बाद खुल जाएगा। तो पानी लगाना बहुत ज़रूरी है। चलिए इसके ऊपर हम एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग बाहर ना निकले, इन्हें अच्छे से पैक कर लेना है। अब पीछे से पूड़ी को उठाकर आगे की तरफ बंद कर लेना है। ये देखिए, इन्हें बहुत अच्छे से इस तरीके से पैक कर लेना है ताकि स्टफिंग बाहर ना निकले। तो अब इसके साइड से हम थोड़ा सा डिजाइन कर देंगे और इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप चाहे तो इसे ऐसे ही सादा भी रख सकते हैं। दोस्तों, इस नाश्ते को जितना बनाना आसान है, खाने में उतना ही स्वादिष्ट है और हेल्दी है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। जो लोग तेल मसाला बहुत कम खाते हो उनके लिए नाश्ता बहुत ही परफेक्ट है। इस नाश्ते को आप अपनी फैमिली को बनाकर ज़रूर खिलाइएगा। सभी लोग इस नाश्ते के फ़ैन हो जाएँगे और हफ्ते में चार दिन तो ज़रूर बनवाएँगे। तो चलिए, एक नाश्ता हमने तैयार कर लिया है और बाकी के हम इसी तरीके से तैयार कर लेते हैं। तो फिर से हम एक पूड़ी लेंगे और इनके ऊपर भी हम थोड़ा सा पानी लगा देंगे। तो चलिए इसके ऊपर भी हम एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग डालेंगे और इन्हें साइड से उठाकर आगे की तरफ इस तरीके से फोल्ड कर देना है और इनके साइड साइड से अच्छे से हाथों से चिपका देना है इस तरीके से। ये देखिए, तो इस नाश्ते में हम डिजाइन नहीं करेंगे, इन्हें हम ऐसे ही रखेंगे। जैसा आपको पसंद हो आप उस तरीके से इस नाश्ते को तैयार कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे सारे नाश्ते को हमने तैयार कर लिया है। तो चलते हैं गैस के तरफ।
तो कढ़ाई में चार ग्लास पानी डालकर पाँच मिनट पहले हमने गैस पर चढ़ा दिया था और पानी में बहुत ही बढ़िया उबाल आ गया है। तो चलिए अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। जब पानी इस तरीके से खोल रहा हो तभी इसमें नाश्ते को डालें, नहीं तो ये पानी में जाने के बाद एक दूसरे में चिपक जाएगा। तो अब इसमें हम सारे नाश्ते को डाल देंगे। तो सबसे पहले इन्हें पाँच मिनट के लिए बिना कवर किए ऐसे ही उबाल लेना है। उसके बाद इनको हम कवर करके पकाएँगे। तो पाँच मिनट बाद अब इनको हम कवर करके 25 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे। तो अभी 15 मिनट हो चुका है। तो 15 मिनट के बाद इनको हम एक बार इस तरीके से उलट पलट लेंगे। ये प्रोसेस करना ज़रूरी है ताकि ये ऊपर और नीचे से अच्छे से पक जाए। तो चलिए इन्हें हम फिर से 10 मिनट के लिए कवर करके मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। तो इस तरीके से इस नाश्ते को पकाना है। इस तरीके से पकाएँगे तो आपका नाश्ता एकदम परफेक्ट बनके तैयार होगा। तो लास्ट में दो मिनट के लिए इन्हें हाई फ्लेम पर पका लेना है। तो चलिए यहाँ पे बहुत ही शानदार नाश्ता बन के तैयार हो गया है। तो हम कवर को हटा देंगे और इसी के साथ गैस को बंद कर देंगे। अब नाश्ते को पानी से छानकर किसी जाली वाला थाली या प्लेट में निकाल लेना है इस तरीके से। तो इस नाश्ते को बनाने में 30 मिनट का टाइम लगा है, क्योंकि ये आटा है तो इसे अच्छे से बॉईल करना ज़रूरी है, नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा। तो चलिए सबको हमने पानी से छान कर निकाल लिया है। तो अब इनको हम सर्व करेंगे। तो अब सारे नाश्ते को पीसेस में कट करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम शानदार नाश्ता बनके तैयार हो गया है। तो है ना बनाना आसान, बहुत ही कम टाइम में ये बनने वाला नाश्ता है और खाने में उतना ही मज़ेदार है। आप चाहे तो इस नाश्ते को सेलो फ्राई या डीप फ्राई करके भी खा सकते हैं। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और इस वीडियो को आप कहाँ से देख रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब नाश्ते को हम थोड़े से लाल मिर्च पाउडर और चाट मसाला से गार्निश कर देंगे। इस नाश्ते को आप हरी चटनी और टोमेटो सॉस के साथ खा सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को आप कहाँ से देख रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.